यस एवरीवन, आप सभी का स्वागत। और जैसा कि हम लोग इंडक्टिव इफेक्ट में एप्लीकेशंस की तरफ बढ़ चुके थे, तो एप्लीकेशंस ऑफ इंडक्टिव इफेक्ट में जो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है students, applications of inductive effect, तो इसके अंदर आगे के एप्लीकेशंस हम अभी डिस्कस कर लेते हैं। एक बार आगे के एप्लीकेशंस हम देखते हैं। लास्ट वीडियो में आप लोगों को मैंने एसिडिटी के बारे में बताया था। इंडक्टिव इफेक्ट को यूज में लेते हुए किसी भी कंपाउंड की एसिडिटी को कैसे डिटरमाइन करते हैं, ये आप लोगों ने सीख लिया। एसिडिटी के वैरायटी ऑफ एग्जांपल्स हमने वहां लिए जो ज्यादातर कार्बोक्सिलिक एसिड से बिलोंग कर रहे थे। ये ट्वेल्थ वाले चैप्टर में भी आप लोगों के सिलेबस में है और यहां से कंफर्म मान के चलो एक क्वेश्चन बनता है। अब एसिडिटी के आगे बेसिसिटी में कंटिन्यू करूंगा, लेकिन एक ऑर्डर जो कल या मैं कह दूं कि पिछले वीडियो में रह गया था, वो मैंने यहां स्क्रीन पर मेंशन किया हुआ है। मैं ये मानता हूं, मेरा ये मानना है कि नीट, जेई एडवांस और CUET और जितने भी इस तरह के लेवल के एग्जाम्स होते हैं एंट्रेंस लेवल के, उसके लिए ये एक ऑर्डर बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्डर है। ऑर्डर क्या है? ऑर्डर आपके सामने है। सबसे पहले कार्बोक्सिलिक एसिड के मेंबर रखे हुए हैं। जैसा कि कल मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में बताया था कि कार्बोक्सिलिक एसिड सबसे स्ट्रॉन्गर एसिड होते हैं ऑर्गेनिक में, उसके बाद फिनॉल आते हैं, उसके बाद अल्कोहल्स आते हैं। उस ऑर्डर को फॉलो करते हुए चलें, लेकिन एक मेंबर फिनॉल का जिसका नाम है picric acid, very very important, यहां से एग्जाम में सवाल बनता है। ये चैंपियन निकलता है, ये सारे कार्बोक्सिलिक एसिड को पार करके एसिडिटी में आगे निकल जाता है। केवल कार्बोक्सिलिक एसिड का एक मेंबर है C F three C O O H, जिसका नाम होता है T F A A, trifluoroacetic acid. T F A champion है ओवरऑल ऑर्गेनिक एसिड्स के अंदर। उसके बाद picric, formic, benzoic, acetic, phenol, और अगर आप आगे अल्कोहल्स में चलें और वाटर के साथ उसे कंपेयर करें एच टू ओ के साथ, तो मैथेनॉल की एसिडिटी वाटर से थोड़ी सी ज्यादा होती है और बाकी के जितने भी अल्कोहल्स हैं उनकी एसिडिटी वाटर से कम देखी गई है। तो एक बात तो समझ में आ गई है कि ये एक important decreasing order of acidity भी हमें ध्यान रखना है। चलिए इसी के साथ एक और एग्जांपल के बारे में चर्चा कर लेता हूं, वो है अल्कोहल्स की एसिडिटी। हम्म, acidity of.
अल्कोहल्स। मैंने आपको एप्लीकेशंस ऑफ इंडक्टिव इफेक्ट के वक्त भी बताया था, अभी दोबारा से मैं इसे बता रहा हूं। क्या 1 डिग्री अल्कोहल्स सबसे ज्यादा एसिडिक होते हैं, 2 डिग्री उससे कम और 3 डिग्री उससे भी कम, due to the plus I effect. जैसा कि दिखाई दे रहा है, 3 एल्काइल का प्लस आई, 2 एल्काइल का प्लस आई, एक एल्काइल का plus I. Plus I effect क्या करेगा? एसिड एनायन की स्टेबिलिटी को कम करेगा, एसिडिटी को कम कर देगा। तो मेरे हिसाब से ये वाला एक और ऑर्डर आप लोग याद रख सकते हैं, 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री। और स्टूडेंट्स, जैसे जैसे अल्कोहल्स में इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप जोड़ा जाएगा, इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह EWG जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करता है, this will increase is the acidity. और यदि अल्कोहल्स में इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप जोड़ा जाएगा, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग का क्या मतलब? प्लस आई, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग का क्या मतलब? माइनस आई, तो वो एसिडिटी को डिक्रीज कर देगा। मैं ये समझता हूं कि आप पिछला लेक्चर देख चुके हो और पिछले लेक्चर के लास्ट में आप लोगों को एसिडिटी क्या होती है, एसिडिटी को एक्सपेरिमेंटली पी के वैल्यू से कैसे निकाला जाता है, थ्योरेटिकली एसिडिटी को हम कैसे डिटरमाइन करते हैं, ये सारी चीजें यदि आपने सीख ली है, एग्जाम्पल्स यदि आपने ऑब्जर्व कर लिए हैं, उसके बाद आपको ये वाला एग्जाम्पल और उसके बाद आपको अल्कोहल्स की एसिडिटी का ये वाला एग्जाम्पल, क्योंकि स्टूडेंट्स ये हम लोगों के 12th लेवल पे ncert के सिलेबस में चैप्टर में बाकायदा मेंशन किए हुए। एसिडिटी फिनिश हो चुकी है, मैं आपको ले चलता हूं इस वीडियो लेक्चर में अब नए एप्लीकेशंस की तरफ, बेसिसिटी ऑफ द कंपाउंड्स। हम लोग क्या डिस्कस कर रहे हैं? बेसिसिटी ऑफ द कंपाउंड्स और मॉलिक्यूल। एसिडिटी को सीख लिया तो आपको पता होना चाहिए बेसिसिटी का मीनिंग क्या होता है? क्षारीयता। हम्म, हिंदी में बोला जाता है क्षारीयता, इंग्लिश में बोला जाता है केमिस्ट्री में बेसिसिटी। बेसिसिटी का मतलब क्या है? एक टर्म में कहें Opposite of acidity. हाँ बच्चों, बेसिसिटी का मतलब है एसिडिटी का जस्ट रिवर्स। और एसिडिटी की दो लैंग्वेज आप लोगों को मैंने बताई थी। एसिडिटी का मतलब होता है H प्लस देना, इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट करना। इसका उल्टा इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट करना, H प्लस को एक्सेप्ट करना। हाँ, क्या? डोनेट इलेक्ट्रॉन पेयर या लोन पेयर, मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट कर देना, दान कर देना। हाँ, और किसे? H प्लस को, एक्सेप्ट H प्लस, प्रोटॉन को एक्सेप्ट करना, प्रोटॉन को स्वीकार करना, ये कहलाती है बेसिसिटी। और ढंग से समझना चाहते हो तो एक काम करो, ये इक्वेशन सीखो। बेस के पास होता है एक लोन पेयर, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बेस की बात कर रहे हैं, लोन पेयर या इलेक्ट्रॉन पेयर। ये अपना लोन पेयर H प्लस को डोनेट करता है और जैसे ही ये डोनेट करता है कुछ इस तरह से, तो प्रोटोनेटेड बेस बन जाता है, जिसे कॉन्जुगेट एसिड बोला जाए। बेस ने एक प्रोटॉन को एक्सेप्ट किया, कॉन्जुगेट एसिड यानी प्रोटोनेटेड बेस बन गया। तो बेसिसिटी की सिंपल सी लैंग्वेज क्या हो गई है स्टूडेंट्स? क्या? H प्लस को एक्सेप्ट करना, और H प्लस को एक्सेप्ट करने का मतलब अपना लोन पेयर किसे डोनेट करेगा बेस? H प्लस। तो कोई भी कंपाउंड एक अच्छा बेस तब है जब वो बहुत आसानी से अपना लोन पेयर, अपना इलेक्ट्रॉन पेयर प्रोटॉन को डोनेट कर दे। केमिस्ट्री क्या कहती है? जैसे आप रिडॉक्स रिएक्शंस पढ़ते हो, ऑक्सीडेशन रिडक्शन हमेशा एक साथ चलते हैं, न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल हमेशा एक साथ चलते हैं, इंटरेक्शन करते हैं। इसी तरह एसिड और बेस भी एक साथ इंटरेक्शन करते हैं। जाहिर सी बात है कि ये H प्लस देने वाला एसिड था और उसे एक्सेप्ट किसने किया? एक बेस ने। लेकिन इस वक्त हम बेसिसिटी की बात कर रहे हैं, इसीलिए हमने कह दिया कि बेस ने प्रोटॉन को एक्सेप्ट किया। अब इक्वेशन में थोड़ा सा और चेंज करें, क्या ये प्रोटॉन जो है यदि वाटर का मॉलिक्यूल दे दे, वाटर के मॉलिक्यूल का मतलब क्या है? H O H। अगर बेस को वाटर में डिसॉल्व किया, हाँ उसे घोला गया वाटर में, तो H प्लस को एक्सेप्ट किया तो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन लूज छोड़ते हुए OH माइनस, तो इक्वेशन अब क्या बनेगी? इक्वेशन अब बनेगी protonated base plus OH minus. यही है वो मेजर इक्वेशन जिसे हमें सीख के चलना जरूरी है, क्योंकि ncert ट्वेल्थ लेवल के चैप्टर नंबर, मैं कहता हूं नंबर नहीं, chapter in the nitrogen containing compound, organic compound, amine वाले चैप्टर में जब बेसिसिटी आप पढ़ोगे तो पहले यही कॉन्सेप्ट बताया हुआ है। इसे हम G.O.C में सीख के चल रहे हैं, चैप्टर में हम उसे दोबारा नहीं पढ़ेंगे, यहीं पर हम इसके कॉन्सेप्ट को डेवलप कर रहे हैं। हाँ क्लियर? तो कुल मिलाकर के अब देखो क्या होगा। अब ये होगा कि प्रोटोनेटेड बेस बन गया और हाइड्रोक्साइड आ गया। तो एक लैंग्वेज आप नाइन टेंथ में और पढ़ के आए हो, क्या पढ़ के आए हो नाइन टेंथ में, इलेवेंथ में भी आपने इसे पढ़ा होगा, आपने पढ़ा होगा H प्लस देने वाले होते हैं एसिड यानी अम्ल, और OH माइनस आयन देने वाले होते हैं बेस यानी क्षार। यही पढ़ते थे आरएनएस की डेफिनेशन में, पढ़ते थे पढ़ते थे H प्लस देने वाले अम्ल एसिड और OH माइनस आयन देने वाले बेस। जैसे कुछ क्षार या कुछ बेसिस के एग्जांपल मैं लिखता हूं, caustic soda strongest base, potassium hydroxide strongest base, calcium hydroxides, magnesium hydroxides. हाँ, इसके अलावा carbonates, bicarbonates weak base, ammonium hydroxides weak base, ये सब बच्चों, ये सब इनऑर्गेनिक अकार्बनिक रसायन वाले क्षार हैं, इनऑर्गेनिक बेसिस हैं। ये हम पढ़ रहे हैं ऑर्गेनिक वाले बेसिस, मतलब हम एमीन वाले चैप्टर की बेसिसिटी को यहां लेके चल रहे हैं। कॉन्सेप्ट आपको पहले डेवलप किया जा रहा है और वो क्या है, इलेक्ट्रॉन पेयर प्रोटॉन को डोनेट करना यानी कि प्रोटॉन को एक्सेप्ट करना, ये ऑर्गेनिक की बेसिसिटी है। इनऑर्गेनिक की बेसिसिटी OH माइनस आयन देना, और वो भी हो रहा है। जैसे ही आपने ऑर्गेनिक बेस को डाला वाटर में, आप देखोगे कि बेस प्रोटॉन एक्सेप्ट करेगा और OH माइनस आयन इसमें एग्जिस्ट करेंगे, तो बेसिसिटी तो है ही ना। इस इक्वेशन के लिए रेट कांस्टेंट आता है K, और इस K को हम Kb लिख देते हैं।
याद है आप लोगों को पिछले वीडियो में हम एसिडिटी के रेट कांस्टेंट को के ए कह रहे थे, वो एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट था, ये बेस डिसोसिएशन कांस्टेंट है। डेफिनेटली बिल्कुल सेम पैटर्न लेके चलो, बिल्कुल सेम पैटर्न लेके चलोगे, केबी की जो वैल्यू है वो इसकी कंसंट्रेशन पे डिपेंड करेगी डिवाइडेड बाय दिस कंसंट्रेशन। मतलब जैसे जैसे बेसिसिटी बढ़ती जाएगी, हाइड्रोक्साइड आयन की कंसंट्रेशन बढ़ेगी, केबी की वैल्यू भी बढ़ेगी। केबी की वैल्यू बढ़ना मतलब इक्वेशन का फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाना, मतलब बेसिसिटी का बढ़ जाना। कहने का मतलब ये हो गया कि experimentally basicity is directly proportional to Kb, और केबी की वैल्यू बहुत ज्यादा आती है मैथमेटिकल वैल्यूज, सो लॉगरिथम माइनस में लेते हैं केबी का, वो होता है पीकेबी। तो pKb माइनस लॉगरिथम ऑफ केबी है, तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल में जाएगा। जैसे एसिडिटी में पीके ले रहे थे, बेसिसिटी में हम क्या मेजर करते हैं स्टूडेंट्स? पीकेबी। तो एक्सपेरिमेंटल इक्वेशन ये कह रही है कि केबी की वैल्यू ज्यादा, बेसिसिटी ज्यादा, पीकेबी की वैल्यू ज्यादा, बेसिसिटी कम। हम किस फॉर्म में मेजर करेंगे वैल्यू को? पीकेबी की फॉर्म में, नॉट केबी। आपको बुक्स में पीकेबी मिलेगा या फिर पीकेए मिलेगा, लेकिन पीके अभी ट्वेल्थ लेवल पे आपके स्कोप में नहीं है। पीके आपको एसिडिटी में याद रखना है और पीकेबी आपको बेसिसिटी में याद रखना है। आ रहा है समझ में? Lower the value of pKb, higher will be basicity. PKB की वैल्यू जितनी कम, बेसिसिटी की वैल्यू उतनी ही ज्यादा। बात समझ में आ गई? सबसे पहले मैंने आपको बेसिसिटी क्या होती है, इक्वेशन क्या है, ओरिजिनली एक्सपेरिमेंटल कैसे डिटरमाइन करते हैं वो बता दी। अब हम बढ़ेंगे इसके थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट की तरफ। डेफिनेटली हमें थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट की तरफ ही अब आगे बढ़ना है। देखिए, जो इक्वेशन हमने बेस की खींची, मैं कहता हूं ऑर्गेनिक में ऑर्गेनिक बेसिस जो होते हैं वो होते हैं एमीन्स। क्या होते हैं? एमीन्स। जैसे एक इक्वेशन में लिखूं आर एन एच टू, इसका नाइट्रोजन वाला लोन पेयर बेसिक होता है। जब इसे वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो ये H प्लस को एक्सेप्ट कर लेता है और अमोनियम बना लेता है। डेफिनेटली वाटर ने क्या इसको प्रोवाइड किया है? H प्लस। H प्लस को इसने एक्सेप्ट किया, R N H three plus बन गया और ये वाली इक्वेशन हो गई बेसिसिटी की इक्वेशन। दिखाई दे रही है ना? देखो यहां पर बी लिया था हमने बेस, उस बी को अब ओरिजिनल बेस हमने क्या लिया ऑर्गेनिक का, एमाइंस ले लिया। तो इक्वेशन तो समझ में आ गई। बस ये जितना अच्छा बेस होगा इक्वेशन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, केबी की वैल्यू बढ़ेगी, पीकेवी की वैल्यू कम आएगी, पीकेवी की वैल्यू कम आना मतलब बेसिसिटी ज्यादा होना, स्ट्रॉन्ग बेस होना। अब हमें क्या करना है, अलग अलग कंपाउंड्स की बेसिसिटी कंपेयर करना है, तो हमें थ्योरेटिकल भी सीखना पड़ेगा। मैंने आपसे कहा कि आपको केवल और केवल एमाइंस की बेसिसिटी को ही लेके चलना है। ऐसा क्यों कहा मैंने? क्योंकि हमारे सिलेबस में नाइट्रोजन कंटेनिंग एमाइंस ही सिलेबस में है ऑर्गेनिक के अंदर, और उनकी बेसिसिटी को हमें सीखना पड़ेगा। तो cuet के पैटर्न में अगर मैं लेके चलूं आप लोगों को, तो सबसे पहले एमीन्स की नेचर आपको पता होनी चाहिए। एमीन्स की तीन कैटेगरी में बनाता हूं, primary, secondary and tertiary. Alcohol में भी देखी थी, एल्काइल हैलाइड में भी देखी। प्राइमरी मतलब वन डिग्री, सेकेंडरी मतलब टू डिग्री, टर्शरी मतलब थ्री डिग्री। आपको ध्यान रखना है कि amines nitrogen containing organic compounds होते हैं, इस तरह से ट्राइवेलेंट नाइट्रोजन, नाइट्रोजन से डायरेक्ट कितने कार्बन अटैच हैं ये एमीन की डिग्री बताता है। नॉर्मली आप अल्कोहल एल्काइल हैलाइड्स में जब डिग्री निकाल रहे थे, क्लासिफिकेशन कर रहे थे, तो वहां आपने अल्कोहल एल्काइल हैलाइड से जो कार्बन अटैच होता है उसकी डिग्री को चेक किया था, लेकिन यहां ऐसा नहीं है। आपको फर्क समझना पड़ेगा। एल्काइल हैलाइड और अल्कोहल बिल्कुल सेम पैटर्न पे है, उन्हें अलग ध्यान रखो। एमाइंस बिल्कुल अलग पैटर्न पे है। एमाइंस के अंदर नाइट्रोजन से directly attach carbon, number of carbon, देखो ना, इससे केवल एक कार्बन अटैच है, ये प्राइमरी एमीन है। ऐसा नाइट्रोजन जिससे दो एल्काइल अटैच हो, सेकेंडरी एमाइन होता है। ऐसा नाइट्रोजन जिससे तीन एल्काइल अटैच हो, टर्शरी नाइट्रोजन होता है। डिग्री समझ में आ गई पहले। तो सबसे पहले तो ऑर्गेनिक बेसिस एमाइंस की तीन कैटेगरी आपके माइंड में बैठ गई है। तीन तरह के ऑर्गेनिक एमीन्स आप देखते हो, वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री। ओरिजिनली ये जो एमीन्स है वो एमीन्स हैं एलिफैटिक एमीन्स।
ओपन चेन एलिफैटिक एमीन्स है। अब सबसे पहले आपको यह ध्यान रखना है कि इन तीनों के अंदर बेसिसिटी का फैक्टर क्या काम करेगा। इन तीनों की बेसिसिटी को हमें आपस में कंपेयर करना है और इसके साथ ही मैं एक और कंपाउंड आपके सामने लेके चलूंगा, वो है अमोनिया। अमोनिया का मतलब कोई डिग्री नहीं, सारे के सारे हाइड्रोजन। तो ये कंपाउंड भी हम साथ में लेके चलेंगे। तो बच्चों बेसिसिटी ऑफ द कंपाउंड हम डिटरमाइन करना चाह रहे हैं। बेसिसिटी क्या होती है पहले ये सीखा, इक्वेशन बनाना सीखा, एक्सपेरिमेंटल पीकेबी केबी क्या होता है ये देखना सीख लिया। अब बात कर रहे हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जो बेस होते हैं वो एमाइंस होते हैं, इनकी बेसिसिटी को डिटरमाइन करना है, इनकी क्षारीयता को निकालना है, तो हमें पहले ये पता होना चाहिए कि तीन तरह की एमाइंस होती हैं, वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री। तीन तरह की एमीन्स आपने देख ली, इसके साथ में अमोनिया को भी ले लिया। अब आप खुद सोच के देखो, आप खुद सोच के देखो, देखो थ्योरेटिकली कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है कि लॉन पेयर डोनेट करना प्रोटॉन को, ये बेसिसिटी है। लॉन पेयर तब ये आसानी से डोनेट करेगा जब इससे इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप अटैच होंगे, इलेक्ट्रॉन दाता समूह मतलब प्लस आई ग्रुप्स। तो कहने का मतलब ये हो गया that basicity in the theoretical concept, basicity is directly proportional to the ERG. Okay, electron releasing group, electron data samuh, that is plus I, while minus I के inversely proportional रहेगी। ये इक्वेशन समझ में आ रही है आप लोगों को? चेक कर लीजिए। तो ये थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट हो गया। और थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट ये क्यों हुआ? अरे भाई, लॉन पेयर को डोनेट करना, तो लॉन पेयर अगर मान लो आपने एल्काइल ग्रुप प्लस आई जोड़ दिया, वो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग है, वो इलेक्ट्रॉन देगा तो इलेक्ट्रॉन की एक्सिस होगी, एक्सिस होगी तो लॉन पेयर आसानी से डोनेट होगा। सोच के तो देखो इस चीज को, जस्ट उल्टा है एसिडिटी का। Acidity withdrawing group minus I बढ़ाता है क्योंकि एसिड एनायन की स्टेबिलिटी को चेक करना होता है, जबकि बेसिसिटी लॉन पेयर को डोनेट करने की टेंडेंसी है प्रोटॉन को, ये रिलीजिंग ग्रुप दाता समूह प्लस आई बढ़ाएगा। हाँ, आ रहा है समझ में? आ रहा होगा, आएगा, बिल्कुल आएगा ये समझ में आप लोगों को। हाँ, अब हमें ये देखना है कि इन तीनों एमाइंस में और अमोनिया में यदि हम बेसिसिटी को कंपेयर करें तो बेसिसिटी किस पे डिपेंड करेगी। तो बच्चों देखो, बेसिसिटी ऑफ एमीन्स।
depends on three factor. One is inductive effect, प्रेरणिक प्रभाव। Another is the steric effect, steric repulsion. तीसरा है solvation energy concept. Solvation energy concept तीसरा जो फैक्टर है। अब आप सोचो, ये आपके सामने बने हुए हैं। प्राइमरी एमीन को देखो जरा एक बार चेक करो, इसमें एल्काइल का क्या लगता है? प्लस आई, बिल्कुल टू डिग्री में दो एल्काइल का प्लस आई है, थ्री डिग्री में तीन एल्काइल का प्लस आई है कि नहीं है बच्चों? देखो ना। और अमोनिया में हाइड्रोजन का कोई इफेक्ट नहीं है। हाँ जी, तो इस हिसाब से इंडक्टिव इफेक्ट ये कहता है three degree, two degree, one degree and then ammonia. ये डिक्रीजिंग ऑर्डर आना चाहिए ना, three degree, two degree, one degree and ammonia. सही बात है। स्टीयरिक फैक्टर क्या कहता है, जरा इस पे गौर फरमाइएगा। स्टीयरिक फैक्टर भी अपना इंपॉर्टेंस शो करता है, ये भी एक फैक्टर है। बेसिसिटी में ये काम करता है। बेसिसिटी का मतलब है लॉन पेयर प्रोटोन को डोनेट करना। प्रोटोन को डोनेट करते वक्त जितने बड़े ग्रुप्स नाइट्रोजन के चारों ओर अटैच होंगे, स्टीयरिक रिपल्शन बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? रिपल्शन बढ़ेगा, त्रिविमीय बाधा आएगी, बेसिसिटी घटेगी। थ्री डिग्री में स्टीयरिक रिपल्शन ज्यादा होगा, टू डिग्री में उससे कम, वन डिग्री में उससे कम। हाँ, ग्रुप्स की साइज बढ़ती जा रही है ना, और अमोनिया में सबसे कम। इस हिसाब से अगर हम लेके चले ऑर्डर, तो ऑर्डर क्या आना चाहिए? One ammonia one degree, two degree और थ्री डिग्री। सुनो, और तीसरा है सॉल्वेशन एनर्जी कॉन्सेप्ट। ये कहता है, ये भी बिल्कुल इसी की तरह यही ऑर्डर बता रहा होता है। इसमें एग्जैक्टली सॉल्वेशन होता है प्रोटोनेटेड एमाइन का, और वो वन डिग्री का सबसे ज्यादा, टू डिग्री का उससे कम और थ्री डिग्री का उससे कम होता है। पर अभी हमारा स्कोप ये है ही नहीं। उसका कारण क्योंकि ये तीनों ही ऑर्डर गलत है।
देखो ना, इंडक्टिव इफेक्ट जो ऑर्डर बता रहा था, स्टीयरिक इफेक्ट उसका उल्टा बता रहा था, सॉल्वेशन एनर्जी उसका उल्टा बता रहा था। आप देखो तीनों कॉन्सेप्ट एक साथ काम कर रहे हैं, और जब दो ऑपोजिट ऑर्डर एक साथ चलते हैं तो ऑर्डर मिक्स आता है नॉर्मली। इसीलिए ये तीनों ही ऑर्डर गलत माने गए हैं, तीनों ही ऑर्डर सही नहीं है। इस तरह की कोई पैटर्न बेसिसिटी का एमाइंस में नहीं देखा गया। ये का ये चीज आपको बाकायदा ncert ट्वेल्थ के एमाइन वाले चैप्टर में मिल जाए, पर इतना डिटेल में जाने की रिक्वायरमेंट है ही नहीं। जो एक्चुअल ऑर्डर आता है, एक्चुअल एक्सपेरिमेंटल ऑर्डर जो एमाइंस की बेसिसिटी का आता है वो डिपेंड करता है आर ग्रुप क्या है। आर क्या मतलब? ये वाला एल्काइल ग्रुप पे डिपेंड करेगा। एल्काइल ग्रुप यदि मिथाइल है तो ऑर्डर आता है टू वन थ्री अमोनिया। आपको इसे याद रखना पड़ेगा, ये बाकायदा cuet में आ सकता है क्योंकि ncert में इसे मेंशन किया हुआ है। इसका क्या मतलब हुआ? टू वन थ्री अमोनिया का क्या मतलब हुआ? टू डिग्री एमीन मिथाइल वाली सबसे ज्यादा बेसिक, उसके बाद वन डिग्री एमीन, उससे कम थ्री डिग्री, सबसे कम अमोनिया। अब ये ऑर्डर क्यों? अरे भाई ये कह रहा है ये वाला ऑर्डर, ये कह रहा है ये वाला ऑर्डर जो उल्टा है, दोनों का मिक्स हुआ। स्टीयरिक फैक्टर और इंडक्टिव इफेक्ट दोनों को मिक्स करके टू डिग्री चैंपियन बन गया। फिर उसके बाद वन डिग्री, फिर थ्री डिग्री, टू वन थ्री अमोनिया। ये आपको याद रखना है। तो क्या अब यहां पर इंडक्टिव इफेक्ट अप्लाई तो हो रहा है, आप चेक करो इंडक्टिव इफेक्ट यहां पर अप्लाई हो रहा है। देखो ना, इन तीनों में मिथाइल है, इसमें नहीं है। अमोनिया से ज्यादा तो बेसिक है इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से, लेकिन यहां पे स्टीयरिक फैक्टर भी काम करता है रिपल्शन वाला, इसीलिए ऑर्डर ये आता है। अब देखो ये ऑर्डर तो चलो कोई बात नहीं, यहां तक देख लिया। समस्या तो तब खड़ी हुई जब ये एल्काइल मिथाइल की जगह इथाइल ले लिया। इथाइल ग्रुप की नॉलेज आपको बता चुके हैं पहले। इथाइल ग्रुप यदि ये है तो ऑर्डर में थ्री डिग्री यहां आ जाएगा, मतलब टू थ्री वन अमोनिया।
ये क्या, इसका क्या मतलब हुआ? इथाइल वाली जो एमाइंस है उसकी बेसिसिटी का डिक्रीजिंग ऑर्डर, डाइथाइल एमीन सबसे पहले, ट्राइथाइल एमाइन उसके बाद, इथाइल एमीन उसके बाद, और अमोनिया सबसे least basic. 2 3 1 ammonia, that is the order. यही हमें एग्जाम में याद करके जाना होगा। ये दोनों ऑर्डर ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। एमीन्स की बेसिसिटी का सवाल आता है तो देखो ना, थोड़ा बहुत नॉलेज सीखते हुए चल रहे थे। देखो बेसिसिटी एप्लीकेशन को शुरू किया, हाँ, applications of inductive effect, stability of intermediate पढ़ा था, रिएक्टिविटी ऑफ एल्काइल हैलाइड पढ़ा, रिएक्टिविटी ऑफ अल्कोहल पढ़ा, रिएक्टिविटी ऑफ कार्बोनाइल पढ़ा, एसिडिटी ऑफ कंपाउंड पढ़ा और बेसिसिटी की तरफ बढ़ गए इस वीडियो के अंदर। आपको रिवाइज करते हुए चलना है पूरा का पूरा। मैंने आपसे कहा कम से कम 3 से 4 सवाल एग्जाम में बैठेंगे। हाँ, बेसिसिटी का क्या मतलब है, एक्सपेरिमेंटली क्या मीनिंग होगा, कैसे निकालते हैं और थ्योरेटिकली हमें क्या चेक करना होता है। अब देखो हमने थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट बनाया और ये बहुत जगह काम भी करेगा, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप बेसिसिटी बढ़ाएगा, लेकिन एमाइंस की बेसिसिटी में जो ऑर्डर आना चाहिए था इंडक्टिव इफेक्ट के अकॉर्डिंग वो नहीं आया। स्टीयरिक फैक्टर भी इसमें कंट्रीब्यूट कर गया और इसीलिए एक्सपेरिमेंटल ऑर्डर आपको ये याद करना है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। एलिफेटिक एमीन्स की बेसिसिटी का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, इसे एक बार आप ढंग से ऑब्जर्व कर लीजिए, फिर मैं आप लोगों को बताता हूं इसके जस्ट बाद में एलिफेटिक और एरोमेटिक एमीन्स की बेसिसिटी का कंपैरिजन। हम्म, जो नेक्स्ट केस है वो है aliphatic amine and aromatic amine. Students, aliphatic amine होती है R N H two. Aliphatic amine में तीनों आते हैं, अमोनिया 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री, चारों आते हैं। एलिफेटिक एमीन जो आपने अभी पढ़ ली, मैंने एक लिख दिया उसमें से 1 डिग्री। और एरोमेटिक एमीन्स ऐसी एमीन होती है जिनमें बेंजीन रिंग से एमिनो ग्रुप जुड़ा रहता है।
मेरे हिसाब से इस कंपाउंड का नाम आपने पढ़ा भी होगा, मैं बता देता हूं। इसे बोलते हैं एनिलीन। क्या नाम है इसका? एनिलीन। एनिलीन जो है वो एक एरोमेटिक एमीन है। एरोमेटिक क्यों है? क्योंकि उसमें एरोमेटिक बेंजीन रिंग उपस्थित है। सही बात है। इन दोनों की बेसिसिटी को यदि कंपेयर किया जाए तो कॉन्सेप्ट कहता है कि एरोमेटिक एमीन में जो लॉन पेयर है ये रेजोनेंस में शामिल हो जाता है। It involve in the resonance, यह अनुनाद में शामिल हो जाता है और रेजोनेंस में इन्वॉल्व होने की वजह से ये आने वाले प्रोटॉन के लिए आसानी से अवेलेबल नहीं होता। इसका मतलब इसकी बेसिसिटी कम हो गई। अरे भाई, लॉन पेयर आसानी से प्रोटॉन के लिए अवेलेबल हो तो बेसिसिटी ज्यादा, लॉन पेयर अवेलेबल नहीं है तो बेसिसिटी कम। लॉन पेयर डोनेट करने की टेंडेंसी तो बेसिसिटी है, और इसका लॉन पेयर पूरी तरह से फ्री, ये किसी अनुनाद में किसी रेजोनेंस में शामिल नहीं, तो क्या कॉन्सेप्ट हुआ? Aliphatic amines are more basic than aromatic amine. Aliphatic में सारे आ जाएगी, 1 डिग्री भी, 2 डिग्री भी, 3 डिग्री भी, अमोनिया, सारे कॉन्सेप्ट आपके सामने है, रेजोनेंस फैक्टर। और अगर आप इसमें एक और चीज जोड़ दें, वो है एमाइड्स, तो ऑर्डर का और बजा 2 गुना हो जाएगा। एमाइड्स आर न्यूट्रल, उदासीन माने जाते हैं, क्योंकि इनका लॉन पेयर अब कार्बोनाइल के साथ अनुनाद में शामिल होता है, रेजोनेंस में इन्वॉल्व होता है। अब ये रेजोनेंस जो है वो इंडक्टिव इफेक्ट के बाद अगला टॉपिक ही मैं आप लोगों का शुरू करूंगा, वहां आपको अनुनाद यानी रेजोनेंस बढ़िया समझ में आ जाएगा। बेसिक टॉपिक एक बार आप सीखते चलेंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर जो आपकी ncert की सेकंड बुक चलती है केमिस्ट्री की, वो पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ही है। पूरे के पूरे 7 चैप्टर ऑर्गेनिक से बिलोंग करते हैं। सो आई थिंक ये आपको समझ में आ गया होगा। ओके, तो ये आपको ऑर्डर एक और बेसिसिटी में जो ध्यान रखना था वो मैंने शेयर कर लिया है। ठीक है, अब इसके बाद आपको लास्ट में बता देते हैं एक डाइपोल मोमेंट वाला एप्लीकेशन और क्या, डाइपोल मोमेंट।
जो बिल्कुल मान के चलिए पोलरिटी पर डिपेंड करता है। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? द्विध्रुव आघूर्ण, ध्रुवणता पे डिपेंड करता है। कैसे समझोगे? अरे भाई कुछ भी नहीं है, आपको मीनिंग समझना है ना, तो मीनिंग आप एग्जांपल से समझो। एथेन और मिथाइल क्लोराइड हमने लिया, एथेन होता है नॉन पोलर जिसका डाइपोल मोमेंट म्यू आता है जीरो। डाइपोल मोमेंट को हम किस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं? म्यू से। हाँ, एथेन का होता है जीरो, मिथाइल क्लोराइड का जीरो नहीं होता। मैंने इंडक्टिव इफेक्ट के शुरुआत में भी इसी को लिया था। ऐसा क्यों? इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का डिफरेंस यहां पर है, पोलरिटी मॉलिक्यूल में मौजूद है, क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कार्बन से ज्यादा है, बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन क्लोरीन की तरफ पार्शियली डिस्प्लेस होंगे, इंडक्टिव इफेक्ट इसी को कहते हैं। इसकी वजह से मॉलिक्यूल में पोलरिटी आई है, डाइपोल मोमेंट जनरेट होता है। तो ये भी तो इंडक्टिव इफेक्ट का एप्लीकेशन ही हुआ। हाँ, एथेन के अंदर इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का डिफरेंस नहीं है, दोनों की विद्युत ऋणता सेम है, पोलरिटी है ही नहीं, बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन दोनों के बीच में है, जबकि यहाँ क्लोरीन की तरफ अट्रैक्ट हो गए। तो यही तो इंडक्टिव इफेक्ट है, इसकी वजह से मॉलिक्यूल में पोलरिटी आती है। और पोलरिटी यानी चार्ज मॉलिक्यूल स्टेबल कम होते हैं, रिएक्टिव ज्यादा होते हैं। चार्ज बन गया, अब ये वाला सेंटर न्यूक्लियोफाइल को अट्रैक्ट करेगा, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन देगा, तो इसकी रिएक्टिविटी भी बढ़ गई। तो inductive effect, polarity, dipole moment, ये रिएक्टिविटी इंक्रीज करते हैं, मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी को घटाते हैं। ये स्टेबल है, ये अनरिएक्टिव है। क्लियर? एक तो ये केस, हम्म, और एक एक्सेप्शनल एग्जांपल जो एल्काइल हैलाइड वाले चैप्टर में आप देखते हो, एक्सेप्शनल, अपवाद कहते हैं हिंदी में, इंपॉर्टेंट, वो ये है कि अलग-अलग हैलोजन यदि हम कार्बन से जोड़ें तो एक्सेप्शनल ऑर्डर डाइपोल मोमेंट का वो ये आता है। क्या है ये? डिक्रीजिंग ऑर्डर।
किसका? म्यू का डाइपोल मोमेंट। होना तो कार्बन फ्लोरीन का सबसे ज्यादा चाहिए था, क्योंकि विद्युत ऋणता इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी फ्लोरीन की ज्यादा है, लेकिन हुआ किसका? Carbon chlorine. तो ये एक्सेप्शनल ऑर्डर आपको अलग से याद रखना है। बस इतना सा ध्यान रखना है कि चैंपियन जो था वो सेकंड पोजीशन पे आ गया। चैंपियन इसे होना चाहिए था फर्स्ट पे, फिर क्लोरीन आता, फिर ब्रोमीन आता, फिर आयोडीन आता, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिक्रीजिंग ऑर्डर के हिसाब से। लेकिन चैंपियन क्लोरीन निकला, सेकंड पे ये आ गया। इस हिसाब से आप इसे याद कर लोगे। और ये हम लोग जो बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं एप्लीकेशंस ऑफ इंडक्टिव इफेक्ट की, और ये हमारा टॉपिक हो गया है कंप्लीट। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में आप लोगों को मैं रेजोनेंस और उसके एप्लीकेशन सिखाऊंगा, और वहां भी मैं आप लोगों को कुछ ncert वाले कॉन्सेप्ट्स लेकर के चलूंगा। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में।